मिक्स फलूदा है ना गाईज आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहां का मिक्स फलूदा बहुत ही टेस्टी है और काफी दूर से लोग यहां पे आते हैं खाने के लिए तो आज मुझे मुझे मौका मिला है इनका मिक्स फलूदा खाने का तो इसलिए मैं आज आपको वीडियो भी दिखा रहा हूँ आप देख सकते हो किस तरह से बना रहे है तो आपका मैंने सुना है कि बहुत जादा फेमस है क्या राज है इसका अच्छा बनाता है अच्छी ग्वालेटी है अपना ही है सब अच्छा मतलब सब कुछ खड़ीद के सब अपने ही से बनाते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह मिक्स फलूदा है किस तरीके से आइस क्रीम पर आइस क्रीम डाले जा रहे है देखने से काफी टेस्टी लग रहा है और अभी तो बहुत कुछ डालना है आपको देखो यह चीजे जो हैं यह शायद बदाम का है ना यह बहुत सारी चीजे हैं जो डालते हैं और चिया सिट से हो तो ऐसे भी टेस्टी होता है यह क्या डाला पर देखने में और खाने में और ज्यादा टेस्टी लगता है मैं पहली बार यहां पर आया हूँ खाने के लिए और मैं आपको खा के बता हूँ कि कितना टेस्टी है तो अभी और भी कुछ डालेंगे मतलब कम नहीं हो रहा है बिलकुल देख सकते हैं आइसक्रीम वेगा रहा जो भी है मैंने सुना यहां पर लोग काफी दूर-दूर से आते हैं खाने के लिए सच है अब यहां चलो खा के बताता हूँ कि कैसा है देखने से देख सकते हो कि अब कितना टेस्टी लग रहा है देखने से सच में यार मज़ा आ गया मतलब इतना टेस्टी है यह आप देख सकते हो लोकेशन जो है हमारे ठीक सुसाइटी के भगल में है यह इसको ओमिक्रॉन थर्ड बोलते है ना ओमिक्रॉन थर्ड गोल चकर पर यह काफी अगर आप लोग खाना चाहे तो यहां प्यागे मिक्स पलुदा खा सकते हैं और बहुत ही बहुत टेस्टी बतलब यार फिप्टी रुपीज है इसका चाहर अगर आप फिप्टी रुपीज में जितना टेस्टी है कुछ भी नहीं है मस्ट तो मैं मिक्स पलुदा को इंजॉय कर रहा हूं और आप ही वीडियो शेयर करो और भाई को सपोर्ट करो भाई बहुत ही अच्छा कमाल का बनाते हैं ट्रेस्ट मी और जब आप एवर खाओगे ना तो बार बढ़ा के खाओगे तो चैनल को शेयर कर देना कमेंट्स करन लाइक बनता है यार और सब्सक्राइब जबू करते रहा है तो फिर मिलते हैं नेक्स श्वीट में तब तक लिए बाबाई एंज ठेक्यार